Hello to all, please subscribe the channel and press the bell icon for more video updates. Today is 20 July of 2020 and it's a Wednesday today. चलिए आज एनालिसिस शुरू करने से पहले कुछ क्वेश्चन पूछ लेते हैं। आप इस बटन को अभी आपने लाइक ना किया हो तो प्लीज़ लाइक कर दें, और क्या कहते हैं अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। चलिए आज कुछ क्वेश्चन पूछ लेते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है कि एनजीटी कब इस्टेब्लिश किया गया था? एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल कब इस्टेब्लिश किया गया था, कब उसकी क्या कहते हैं उसकी फाउंड कब फाउंड हुआ है, और क्या कहते हैं उसमें कौन कौन से मेंबर्स होते हैं, क्या कहते हैं इस्टेब्लिश कब किया गया था और उसके मेंबर्स कौन कौन से मेंबर्स होते हैं, उसके बारे में आपको बताना है। दूसरा क्वेश्चन आता है कि वॉकिंग विद जाइंट्स एक बुक है, उसके ऑथर कौन है? वॉकिंग विद जाइंट्स उसके ऑथर कौन है? एक हिंट दे दे रहे, इसके फाइनेंस मिनिस्ट्री में थे वो, आ, ये हिंट दे दिया, वॉकिंग विद जाइंट्स के ऑथर कौन है। तीसरा क्वेश्चन आता है कि सीबीआई के जो डायरेक्टर होते हैं उनका टेन्योर कितने साल का होता है? सीबीआई के डायरेक्टर का टेन्योर कितने साल का होता है? ये हो गया। फिर फोर्थ क्वेश्चन है कि एफआरबीएम जो है, एफआरबीएम एक्ट कब आया था? एफआरबीएम एक्ट कब आया था? क्या कहते हैं, ये चार क्वेश्चन है। आप इन चारों क्वेश्चन का जवाब कमेंट सेक्शन में बताएं और हर कोई जवाब दे, हमें अच्छा लगेगा जब हर कोई जवाब देता है। जैसे कल काफ़ी लोग ने जवाब दिया तो अच्छा लगता है कि सब लोग जवाब देते हैं, तो हर सब लोग हर क्वेश्चन का जवाब दें। और अगर कोई क्वेरी हो तो उसको भी आप क्वेश्चन में पूछ सकते हैं, अगर कोई वोकैब हो तो उसको भी पूछ सकते हैं, या कोई सेंटेंस मेकिंग हो तो उसको भी आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चलिए आज की एनालिसिस शुरू करते हैं। पहली न्यूज़ है, पहली न्यूज़ आती है relief for Sachin Pilot camp as H C high court holds off verdict on Friday till Friday. कि कहते हैं कि हाई कोर्ट ने वर्डिक्ट को फ्राइडे तक रोक दिया है कि सचिन पायलट कैंप को थोड़ी रिलीफ मिली है, क्योंकि हाई कोर्ट ने वर्डिक्ट जो थी, जो डिसीजन कल आना था, उसको रोक दिया है फ्राइडे तक। ये इसलिए है कि इसमें यह भी बताया गया कि speaker asked to delay decision on disqualification, कि कहते हैं ऐसा कहा गया है, अशोक गहलोत के लोगों ने कहा है कि कहते हैं स्पीकर से कि वो डिस्क्वालिफिकेशन कर दिया जाए, जो सचिन पायलट और जो एमएलए हैं, जो बागी विधायक हैं, उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाए। तो ऐसा भी क्या कहते हैं रिक्वेस्ट की जा रही है स्पीकर से, ऐसा होना चाहिए। और क्या कल कांग्रेस की एक और मीटिंग हुई है, इसी के ऊपर पूरी मीटिंग थी, तो इसलिए हुआ है। उस पर भी कुछ डिसीजन है, पता नहीं क्या है डिसीजन। इसमें भी यही माना जा रहा है कि उसमें भी यही डिसीजन हुआ है कि इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाए और उनके ऊपर एक्शन लिया जाए। इसमें इंपॉर्टेंट आता है एंटी डिफेक्शन लॉ, ये पूरा एंटी डिफेक्शन लॉ के ऊपर आता है। चलिए हम लोग देख लेते हैं अलग से एंटी डिफेक्शन लॉ को। आप हमारे Telegram channel को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्वेश्चन आर 247, या डिस्क्रिप्शन पर दी लिंक से भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।
एंटी डिफेक्शन लॉ, ये tenth schedule of the constitution क्या आता है, tenth schedule of the constitution क्या कहते हैं, इसे एंटी डिफेक्शन लॉ कहते हैं। इसे लाया गया था फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1985 में, कहते हैं फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो हुआ था 1985 में, उसमें इसको लाया गया था। The ground for disqualification are mention, इसके जो ग्राउंड फॉर डिस्क्वालिफिकेशन है वो मेंशन है आर्टिकल 102 और 191(2 में। ये दो लॉ आर्टिकल हैं, इनके अंदर इनके डिस्क्वालिफिकेशन जो एमएलए का होता है या एमपी का होता है उसके बारे में इसमें बताया गया है। इसमें यह भी कहा गया है when elected member voluntary gives out his membership of a political party, if he votes or abstains from voting in such an house contrary to any decision issued by a political party or another authorized to do so without obtaining prior permission, कि independent members could be disqualified they join a political party. क्या कहते हैं कि जो इंडिपेंडेंट मेंबर्स होते हैं उनको भी डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है अगर वो किसी पार्टी को ज्वाइन करते हैं। जो इंडिपेंडेंट कोई निर्दलीय जो मेंबर्स होते हैं जो जीतते हैं, अगर वो किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करते हैं तो उन्हें भी क्या कहते हैं डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है। इसके ग्राउंड्स दिए। एक्सेप्शंस क्या हैं इसमें, अगर कोई पार्ट कोई मेंबर स्पीकर या चेयरमैन बनता है तो वो रिज़ाइन कर सकता है पार्टी से और उसके बाद जब उसकी पोस्ट ख़त्म हो जाए तो उसके बाद जो फिर ज्वाइन कर सकता है। क्या कहते हैं इसमें कि कोई जब स्प्लिटिंग भी पहले होती थी पार्टी, पहले इसमें स्लिपिंग स्प्लिटिंग ऑफ पार्टीज़ भी था, अब नहीं है। लेकिन इसमें यह भी बताया गया कि इसमें एक्सेप्शन ये भी है कि अगर कोई दो पार्टी मर्ज करती है तो at least 2/3 of the party legislators को हामी भरनी होगी, अगर येस वोट करना होगा तभी क्या कहते हैं मर्ज हो सकती है पार्टी, ऐसा इसमें बताया गया। चलिए चैलेंजेस देख लेते हैं हम लोग। इसके चैलेंजेस क्या हैं। रिबल एम एल ए आर्गूमेंट्स, कि जो रिबल और एम एल ए होते हैं उनका आर्गूमेंट जो होता है उसके ये चैलेंजेस हो सकते हैं इसमें एंटी डिफेक्शन लॉ के। Supreme court ruling, supreme court की रूलिंग जैसे सुप्रीम कोर्ट इन द Kihoto Hollohan versus Zaisul others 92 has said the judicial review can not be available at a stage prior to the making of decision. क्या कहते हैं कि जुडिशियल रिव्यू तब तक नहीं कहते हैं लागू हो सकता जब तक कोई स्पीकर या चेयरमैन कोई डिसीजन ना दे, तब तक जुडिशियल रिव्यू उस पर लागू नहीं हो सकता। Reason for limited role of courts, कि कोर्ट्स का लिमिटेड रोल ही होता है क्या कहते हैं ये एंटी डिफेक्शन लॉ में, कि reason for limiting the role in ongoing defection proceeding is that the officer office of the speaker is held the highest respect and esteem in parliamentary tradition. कि जो स्पीकर होता है उसको हाईएस्ट रिस्पेक्ट दी जाती है और उसी का ही एक्शन जो होता है वही पार्लियामेंट्री एक्शन पूरा माना जाता है, पूरा ट्रेडिशन के हिसाब से होता है। जुडिशियल रिव्यू भी एक चैलेंज हो सकता है एंटी डिफेक्शन लॉ का। इट कि जो अगेंस्ट कोई भी जुडिशियल रिव्यू होता है स्पीकर या चेयरमैन के खिलाफ एंटी डिफेक्शन प्रोसीडिंग्स के ऊपर, तो उसमें भी जुडिडिक्शनल एरर्स आ सकते हैं, तो इसलिए जुडिशियल रिव्यू में भी एक चैलेंज हो सकता है।
चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं हम लोग। अगली न्यूज़ आती है अमरनाथ यात्रा कैंसल्ड, कि अमरनाथ यात्रा को कैंसिल कर दिया गया है। The Shri Amarnath ji shrine board जो है S S B, S A S B, उन्होंने ट्यूसडे को कैंसिल कर दिया। एनुअल पिलग्रिमेज जो होता था, जो हर साल अमरनाथ यात्रा होती थी, उसे रोक दिया गया है, ऐसा इसमें बताया गया। इसमें इंपॉर्टेंट आता है अमरनाथ यात्रा, हम लोग देख लेते हैं उसको, अमरनाथ यात्रा को अलग से। अमरनाथ यात्रा ये एक केव है, Amarnath cave deep in the Himalaya है, जो साउथ कश्मीर के पड़ता है, वहाँ पे ये अमरनाथ केव पड़ती है। ये तीन हज़ार आठ सौ अट्ठासी किलोमीटर लंब, क्या कहते हैं, अबव सी लेवल है। ये जो केव है ये above sea level three thousand eight hundred eighty eight kilometre ऊपर है। और ये क्या कहते हैं, इसे पैदल जाई जा सकती है। Each year hundreds of thousands of pilgrim make the trek up to the shrine, कि लगभग करोड़ हज़ार लाखों हज़ारों लाखों लोग जाते हैं इस, क्या कहते हैं, इस यहाँ पे इस यात्रा में, अमरनाथ यात्रा में। कहते हैं इसमें इम्पोर्टेंट आता है कि ये बनती कैसे है, how the deity in the shrine is form, कि वो भगवान जी बने कैसे। The ice lingam is form by trickle of water from cleft in the caves room, कि जो पानी गिरता है केव्स में, उसके कहते हैं जो आइस गिरती है उसके पानी से ही ये बनती है। The Shiva lingam get is full shape in May, ये इसका जो शिवा लिंगम होता है वो मई में अपना पूरा शेप लेता है और क्या कहते हैं अगस्त तक मेल्ट करना शुरू कर देता है, अगस्त से मेल्ट करना शुरू कर देता है। फिर water freezes at drips forming over time a tall smooth ice stalagmite, कि जो पानी गिरता है उसी के डिप से ही ये आइस बनता है और क्या कहते हैं ये श्राइन बनता है, ऐसा इसमें बताया गया है। और भी कौन कौन से पिलग्रिमेज है जम्मू कश्मीर में, वैष्णो देवी है, वैष्णो देवी बहुत फेमस हिंदू टेम्पल है जो क्या कहते हैं हिंदू गॉडेस के नाम पे रखा गया है। और इसे लोकेटेड है ये त्रिकुटा माउंटेन में, जो जम्मू कश्मीर का त्रिकुटा माउंटेन है वहाँ पे इसे लोकेटेड है। ये पाँच हज़ार दो सौ फीट ऊंचाई पे है सी लेवल से। और क्या कहते हैं इसका thirteen point five kilometre Katra से दूरी है इसकी। जो ऐसे इसमें ये वेरियस मोड्स ऑफ अवेलेबल कंट्रा, जैसे पोनी या इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के द्वारा इसमें जा सकते हैं वैष्णो देवी में, लेकिन कहते हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स अमरनाथ यात्रा में नहीं चलती, वहाँ से पोनी से या फुट पे ही, पैदल या किसी घोड़े घोड़े वोड़े पे। शंकराचार्य टेम्पल भी वहीं पे है, जो क्या कहते हैं जबरवन माउंटेन में पड़ता है श्रीनगर के। ये लॉर्ड शिवा से डेडिकेटेड, लॉर्ड शिवा को डेडिकेटेड ये टेम्पल है। ये लगभग ग्यारह सौ फीट ऊंचाई पे है प्लेन से, और काफ़ी ऊंचाई पे टेम्पल है। इसे थ्री सेवेंटी वन बीसी में बनाया गया था। कहते हैं the great Shankaracharya said to have stayed there during his visit to Kashmir, कि जो शंकराचार्य थे वो उस वक्त विजिट जब किए थे कश्मीर तो वहाँ पे रुके थे, ऐसा माना जाता है थ्री सेवेंटी वन बीसी में। तो इसे शंकराचार्य टेम्पल बना दिया गया। वहाँ पे रघुनाथ टेम्पल भी है, जो एक नॉर्थ इंडिया का काफ़ी बड़ा टेम्पल है, जो कहते हैं इसे बनाया गया था महाराजा गुलाब सिंह के द्वारा, founder of kingdom of Jammu and Kashmir, जो जम्मू एंड कश्मीर के फाउंडर थे उनके द्वारा इसे बनाया गया था।
और उनके सन के द्वारा रणबीर सिंह जो थे उनके द्वारा इसे बनाया गया था। इसमें सात श्राइन्स हैं, सात श्राइन्स हैं, है ईच हैविंग इट्स ओन शिखरा, और सबका एक अलग शिखरा है, present at the site of the temple. कहते हैं इसमें कई भगवान हैं, कि हिंदू भगवान कई सारे हैं और कई कहते हैं हिंदू गॉड, हिंदू गॉडेस दोनों बहुत सारे हैं इसमें। और इसके मेन प्रेसाइडिंग जो गॉड है वो लॉर्ड रामा है, कहते हैं रघुनाथ टेम्पल के। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं हम लोग। अगली न्यूज़ आती है segregation of COVID nineteen waste is must. ऐसा एन जी टी ने कहा है कि ये बायोमेडिकल वेस्ट जो निकलता है वो एफर्ट को काफ़ी ज़्यादा कहते हैं दिक्कत कर सकता है, काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर सकता है हेल्थ को, तो ऐसा इसमें कहा गया है। इसमें कहा गया है इसीलिए जो कोविड नाइन्टीन वेस्ट निकल रहा है, जो मेडिकल वेस्ट निकल रहा है ट्रीटमेंट के द्वारा, तो उसे क्या कहते हैं अच्छे तरह से कहते हैं डिकम्पोज करना चाहिए ये बायोमेडिकल वेस्ट को, ऐसा इसमें कहा गया है। इसमें इंपॉर्टेंट रहता है एन जी टी। चलिए हम लोग एन जी टी को देख लेते हैं। N G T national green tribunal, इसे स्टैब्लिश किया गया था 2010 में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट के द्वारा। एक स्पेशलाइज्ड इन्वायरमेंटल कोर्ट होती है जो डिसीजन लेती है इन्वायरमेंटल इश्यूज़ पे और क्या कहते हैं जो भी कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट पे अपना डिसीजन लेती है। और ये जिसके पास जुडिशियल पावर होते हैं सारे जो सिविल इन्वायरमेंटल मैटर्स होते हैं उस पर डिसीजन लेने के। इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं क्या होता है, इसमें क्या कौन कौन से मेंबर होते हैं। ट्रिब्यूनल के अंदर एक चेयरपर्सन होता है, एक जुडिशियल मेंबर होता है और क्या कहते हैं एक्सपर्ट मेंबर्स होते हैं। क्या कहते हैं ये ऑफिस होल्ड करते हैं पाँच साल के लिए, पाँच साल के लिए लोग ऑफिस होल्ड करते हैं पाँच साल के लिए। उसके बाद लेकिन इनमें not eligible for reappointment, इनमें री अपॉइंटमेंट नहीं होता है। इसका जो चेयरपर्सन होता है वो अपॉइंट किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ कंसल्ट करके, और एक सिलेक्शन कमेटी बनाई जाती है इसके जुडिशियल मेंबर्स और एक्सपर्ट मेंबर्स को बनाने के लिए। इसमें लगभग दस, एटलीस्ट टेन और मैक्सिमम ट्वेंटी जुडिशियल मेंबर और एक्सपर्ट मेंबर हो सकते हैं। इसके पावर्स एंड जुडिशन ये पूरा ज़रा क्या कहते हैं हम लोग कई बार बात कर चुके हैं कि ये एन जी टी जो डील करता है सिविल केसेस से वो सात लॉ के अंडर डील करता है, जैसे water prevention and control of pollution act 1974, the water prevention and control of pollution cess act 1977, the forest conservation act 1988, the air prevention and control of pollution act 1981, the environment protection act 1986, public liability insurance act 1991 और बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002। इन सात लॉ के अंदर ये सिविल इन्वायरमेंटल इश्यूज़ पे अपना डिसीजन देती है। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं हम लोग। अगली न्यूज़ आती है ऑन द, अगला पहला एडिटोरियल है ऑन द लूज कि द वेस्ट बंगाल ने government must not stray from the constitutional mandate, कि ये पूरा एडिटोरियल के बारे में गवर्नर के बारे में बताया गया। वेस्ट बंगाल के गवर्नर जो जगदीप धनखड़ हैं, जगदीप धनखड़ जो गवर्नर है वेस्ट बंगाल, वो हमेशा स्पॉटलाइट में रहते हैं। किसी ना किसी इशू में वो अपने आप को स्पॉटलाइट में ले आते, कभी ट्वीट के कारण कभी किसी और के कारण, वो हमेशा अपने आप को स्पॉटलाइट में रखते ही हैं। इस एडिटोरियल में यही बताया गया है।
कि जैसे हमने देखा कि अभी वो कुछ दिन पहले होम मिनिस्टर अमित शाह से मिले और उन्होंने कहा कि ममता बनर्जी इस, इसमें बताया गया कि ममता, उन्होंने कहा कि ममता बनर्जी गवर्नमेंट के जो गाइडलाइंस है उसके ऊपर वर्क नहीं कर रही, उसकी तरह वर्क नहीं कर रही और कॉन्स्टिट्यूशन को क्या कहते हैं काफ़ी तरह से अलग वर्क कर रही है, कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं, कॉन्स्टिट्यूशनल वर्क नहीं कर रही है, ऐसा उन्होंने कहा। और उन्होंने कई की शिकायतें की क्या कहते हैं होम मिनिस्टर से कि बहुत गलत वर्क कर रही हैं, ऐसा ममता बनर्जी, ऐसा उनका कहना था। उन्होंने ये भी कहा कि he verified the home minister on the state rampant corruption and nepotism. क्या कहते हैं कि उन्होंने ये भी कहा कि स्टेट में बहुत ज़्यादा करप्शन है और नेपोटिज्म भी है, नेपोटिज्म भी बहुत ज़्यादा है वहाँ पे, ऐसा कहा गया। इसलिए वो काफ़ी ज़्यादा वरीसम है और dangerously deteriorating law and other situation, कि वो काफ़ी ज़्यादा क्या कहते हैं लॉ को डैमेज कर रहे हैं, डेंजरसली का डैमेज कर रहे हैं और ऑर्डर जो पब्लिक ऑर्डर भी रहता है उसे भी डैमेज कर रहा है, ऐसा उन्होंने कहा। उन्हें इसमें यह भी कहा गया कि उन्हें नहीं बोलना चाहिए कि जो गवर्नर है कि वो किसी अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर नहीं है, वो एक स्टेट के गवर्नर है, तो उन्हें क्या कहते हैं अपने स्टेट गवर्नर के रूप में वर्क करना चाहिए, जो एक रोल होता है गवर्नर का उसकी तरह वर्क करना चाहिए, ऐसा इसमें कहा गया है। कि जैसे हम जानते ही हैं इसमें ये कहा गया है कि मिसेस बनर्जी काफ़ी कॉम्बेटिव पॉलिटिशियन है। जैसे हमने देखा ही है कि वेस्ट बंगाल में जो इम्पैक्ट आया काफ़ी स्लो है और काफ़ी स्लो रिस्पॉन्स है, ऐसा इसमें बताया गया है। लास्ट में ये भी कहा गया है कि the pattern of interference by the centre in the affairs of state raises other legislative concerns, कि जब सेंटर किसी स्टेट में अपने क्या कहते हैं इंटरफेयर करता है तो काफ़ी ज़्यादा सोचने की बात हो जाती है, काफ़ी लेजिस्लेटिव कंसर्न्स बनते हैं। He must therefore roll back to his rhetoric and the prime minister and home minister must nudge him to stay within his constitutional circumscripted functions, कि जो गवर्नर है उसको अपने रोल पे वर्क करना चाहिए कि उसे क्या वर्क करना चाहिए, ना कि उसे जाके होम मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर से शिकायत करनी चाहिए। और प्राइम मिनिस्टर होम मिनिस्टर को भी उसको कहना चाहिए कि वो अपने स्टेट पे वर्क करे, ना कि शिकायत करे दूसरे लोगों से, हम लोग से कि क्या हो रहा है, अपने स्टेट पे वर्क करना चाहिए उसे, क्या कहते हैं उसके अपने रोल को देखना चाहिए, ऐसे इसमें कहा गया है। इसमें इंपॉर्टेंट आता है state versus government, governor versus state government. चलिए हम लोग उसको देख लेते हैं। गवर्नर वर्सेस स्टेट गवर्नमेंट, इससे पहले भी जनवरी में भी 2020 में इसी साल ही क्या कहते हैं ये हुआ था, कुछ कहते हैं किसी बात पे हुआ था, क्या कहते हैं केरला के भी गवर्नर का और क्या कहते हैं वेस्ट बंगाल के गवर्नर, दोनों बहुत ज़्यादा उस वक्त कंट्रोवर्सी में थे। कहते हैं जो वेस्ट बंगाल के गवर्नर हैं जगदीप धनखड़, उनकी वो हमेशा स्पेक्टुलर शो डाउन हो जाता है उनका स्टेट गवर्नमेंट में। ये क्या होता है पहले हम लोग देख लेते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल रोल किसी गवर्नर का क्या होता है।
The constitution seeks to booster centripetal force in the vast and diverse country and the centre powers to appoint governors in one such. कहते कि जो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से जो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है वही अपॉइंट करती है गवर्नर में, गवर्नर किसी भी स्टेट का गवर्नर सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। The governor's constitution role has been debated and interpreted through several cases. कि गवर्नर का रोल कई केसेस और कई केसेस में बताया गया और पता भी चलता है, कई केसेस में पता चला है। Occupants of the have managed to push the boundaries with unprecedented moves, कि जो लेकिन इन्होंने कई बाउंड्री मूव की है, कई बाउंड्रियों को बढ़ाया है, ऐसा इसमें कहा गया है। ये ऑफिस कैसे यूज़ किया जाता है, how is this office being used? The sagacious occupants have used the governor's office to promote national integration. ये जो रहते हैं ये गवर्नर्स ऑफिस मैक्सिममली इसलिए यूज़ किया जाता है कि नेशनल इंटीग्रिटी हो पाए, नेशनल इंटीग्रिटी कोई भंग ना कर पाए स्टेट में, इसलिए मैक्सिमम इसे यूज़ किया जाता है। Many others have merely acted as agents of the ruling party at the centre. कि कुछ लोग इस, इसे ऐसा मानते हैं कि वो एक एजेंट रहता है सेंटर गवर्नमेंट का स्टेट में, ऐसा कुछ लोग मानते हैं और सही भी बात है, कुछ गवर्नर ऐसे रहते भी हैं देखा जाए तो। तो इसमें यह भी कहा गया how is the current conflict different, कि जैसे उस वक्त भी हुआ वही इसमें बताया गया है कि होना कैसे चाहिए और गवर्नर्स का ऑफिस कैसा होना चाहिए, ऐसा इसमें बताया गया कि governor's role link as a link between state and centre shall not be imperial one. कि जो लिंक होता है स्टेट और सेंटर का, उसको एक गवर्नर ही उसके बीच में लिंक होता है, उसे पूरी तरह से इम्पीरियल वन होना चाहिए, कि इम्पीरियल वन नहीं होना चाहिए उसे कि एक तरफ झुका रहे, कि सेंटर की तरफ झुका रहे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। उसे दोनों तरफ से एक्शन लेना चाहिए क्योंकि वो एक स्टेट का गवर्नर है, तो स्टेट के लिए भी उसे वर्क करना चाहिए। The office of the governor must be dialogic and consultative one, कि जो ऑफिस होना चाहिए गवर्नर का वो एक डायलॉगिक और कंसल्टेटिव वन होना चाहिए। और इसकी जैसे हमने देखा ही है केरला वेस्ट बंगाल गवर्नर के बारे में, the centre must treat state government respect that directly elected government deserve. कि जो गवर्नर उन्हें सेंटर अपॉइंट करे किसी भी स्टेट का, तो वो काफ़ी ज़्यादा सोच समझ के करे कि वो स्टेट के लिए वर्क करे, ना कि सेंटर की तरफ झुका रहे। ऐसा सेंटर गवर्नमेंट को सोच के करना चाहिए। चलिए अगली न्यूज़ देख लें हम लोग। अगला एडिटोरियल आता है the main planks in the counter China policy. Trying to make sense of Beijing action is critical and India must use the sober tools of power available to it. कि कहते हैं पूरा एडिटोरियल चाइना की जो पॉलिसी है, जो हम लोग ने उनको बैन कर रखा है कई चीज़ों में, चाइना के ऐप बैन कर रखे हैं, चाइना की जो स्वदेशी प्रोडक्ट्स हम लोग यूज़ करें सर, तो पूरा एडिटोरियल ऐसे ही बताता है कि हमें कैसे एक्शन लेना चाहिए चाइना के खिलाफ। कि जैसे हमने देखा कि अभी 14 जुलाई को फिर से मीटिंग हुई थी कॉप्स कमांडर की, लेकिन उस पर कोई एक डिसीज़न नहीं आया कि ट्रूप डिसएंगेजमेंट का डी एस्केलेशन का कोई डिसीजन नहीं आया था।
फिर उसके बाद अब इसमें यह भी कहा गया है कि जैसे हमने देखा कि उन्होंने चाइना बॉर्डर में चाइना ने कई एग्रीमेंट तोड़े, जैसे 1993 का एग्रीमेंट, 1996 का, 2005 का, 2013 का, तो कई सारे एग्रीमेंट उन्होंने तोड़े हैं, तो ऐसा इसमें बताया गया। आप कमेंट सेक्शन में बताएं कि क्या कहते हैं कौन से वॉर के बाद अक्साई चीन क्या कहते हैं कब चाइना ने ऑक्यूपाई कर लिया था। अक्साई चीन जो जगह है जहाँ पे अभी डिसएग्रीमेंट हुआ है वो चाइना ने कब ऑक्यूपाई कर लिया था, आपको कमेंट सेक्शन बताना है और कमेंट जरूर करें सब लोग। अगर आप अभी वीडियो देख रहे हैं तो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। इसमें यह भी कहा गया कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जैसे हमने देखा था कि चाइनीज़ लीडर डेंग डेंग जियाओपिंग ने मेंशन किया था राजीव गांधी को कि एक बहुत ही अच्छे थे, ऐसा उनका कहना था, और क्या कहते हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे एक्शन होते अगर वो अभी होते। इसमें यह भी कहा गया है कि China has been inclined for long to nibble at territories in the western, middle and eastern segment of the border, कि जो चाइना ने हमेशा कोशिश की वेस्टर्न, मिडल और ईस्टर्न सेगमेंट जो बॉर्डर का है वहाँ से जाने की, वहाँ पे उस तरफ से जाने की बात की गई इसमें। इसमें यह भी कहा गया है। इसमें यह भी कहा गया है कि India should also revitalise another instrument of power that it had employed in the past, cultivation of foreign leader with a view to draw their specific attention to China's aggressive policy and designs. कि जो फॉरेन लीडर्स होते हैं उनको उनके तरफ ध्यान करना कि ये चाइना की जो ये पॉलिसी है, एग्रेसिव पॉलिसी और जो डिज़ाइन है उनका, तो उसके खिलाफ उसको उसको नज़र में लाना दूसरे जो फॉरेन लीडर्स हैं उनके खिलाफ, जिससे हमें और पावर मिल पाए और तरफ से और फॉरेन लीडर्स हमें सहायता कर पाए, ऐसा इसमें कहा गया है। कि जैसे हमने देखा है कि नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट जो इंडिया का है वो काफ़ी अच्छा स्टेप है, लेकिन कुछ जगहों पे अच्छा है, हर तरह से पूरा सही नहीं है। इसमें यह भी कहा गया कि जैसे हमने क्वाड में जो क्वाड में रहता है, जो आप कमेंट सेक्शन में बताएं कि क्वाड में कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं, क्वाड जो है उसमें कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। क्वाड में कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं, ये हम कल बात कर चुके हैं, कल या परसों। आपको बताना है कौन कौन सी कंट्री क्वाड में है और इंडिया किसे इन्वाइट करने की सोच रहा है इस बार। चलिए हिंट भी दे दी हमने। चलिए चलिए अगली एडिटोरियल देखते हैं हम लोग। अगला एडिटोरियल आता है the Covid fiscal response in India standing, कि जो फिसल रिस्पॉन्स इंडिया का और इंडिया की जो स्टैंडिंग है उसके बारे में पूरा एडिटोरियल है, जो कोविड नाइन्टीन का फिसल रिस्पॉन्स है। The relief measures do not be seem to be commensurate with the economic disruption caused by the lockdown, कि जो अभी रिलीफ मेजर जो यूज़ किए जा रहे हैं वो पूरी तरह से रिलीफ मेजर्स नहीं दे रहे हैं, कि पूरी तरह से सहायता नहीं कर रहे हैं, जो इकोनॉमिक डिस्ट्रप्शन हुआ है लॉकडाउन के समय उसको तरह पूरी तरह से ख़त्म नहीं कर रहे हैं, ऐसा इसमें कहा गया है। इसमें यह भी कहा गया है, जैसे हमने देखा कि जो आत्मनिर्भर आत्मनिर्भर भारत पैकेज लॉन्च हुआ उसके बाद काफ़ी ज़्यादा चेंजमेंट आया है, लेकिन पूरी तरह से चेंजमेंट नहीं आया। पहले काफ़ी ज़्यादा दिक्कत थी, लेकिन जुलाई में वो जो गैप था, जो गैप था इतना बड़ा हो गया था लॉकडाउन कारण, लोगों के बीच में गरीबी बढ़ रही थी, भूखमरी, लोग बहुत ज़्यादा भूखे मर रहे थे, तो इस जुलाई में थोड़ा कम हुआ है, ऐसे इसमें कहा गया है।
जो आत्मनिर्भर पैकेज है वो टेन दस परसेंट है जीडीपी का। और जो ऐसा कहा जा रहा है कि India's fiscal response in international database around four percent of GDP, और उसका जो इंडिया का फिस्कल रिस्पॉन्स इंटरनेशनल डाटाबेस में वो चार परसेंट है जीडीपी का। जैसे हमने देखा कि अभी पचास हज़ार करोड़ गरीब कल्याण रोजगार अभियान लॉन्च किया गया, जो प्रोजेक्ट है बारह मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट का, लोगों को है वर्क प्रोवाइड करने के लिए, जिससे लोग काम कर सकें और ऐसी दिक्कतें ना आए जैसे कि कोरोना के कारण लोग भूख मरे, भूखे मरे, तो ऐसा कंडीशन नहीं आनी चाहिए, ऐसा इसमें कहा गया। और आत्मनिर्भर पैकेज में भी मनरेगा में भी जोड़ा गया चालीस हज़ार करोड़। तो ये पैकेज इसलिए जोड़े जा रहे हैं जिससे हमें दिक्कत ना हो गरीबों को, ऐसा इसमें किया गया। इसमें यह भी कहा गया the World Bank reports that on average such transfers amount to thirty percent of monthly GDP per capita, कि इतना अमाउंट ट्रांसफ़र होता है और लगभग चालीस percent lower middle in some countries for an average of three month, तीन मंथ के लिए इतना ज़्यादा होता है। ऐसा इसमें यह भी कहा गया कि developing country are resorting drastic means to finance COVID nineteen response, कि जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें हो रही हैं इस कोविड नाइन्टीन क्या कहते हैं जो पेंडेमिक है उसके कारण इसको इकोनॉमिक सिचुएशन को कंट्रोल करने में, ऐसा इसमें ये भी कहा गया है। इसमें इंपॉर्टेंट आता है F R B M, important है fiscal responsibility and budget management act, ये इंपॉर्टेंट इसमें आता है। ये हमने कहते हैं शुरू में पूछा भी था F R B M act के बारे में, क्या कहते हैं ये कब इस्टेब्लिश किया गया था, हम लोग उसको अलग से देख लेते हैं, लेकिन देखना है कि कमेंट सेक्शन में किसने किसने सही दिया है एफ आर बी एम के बारे में। चलिए एफ आर बी एम को हम लोग अलग से देख लेते हैं। F R B M act, इसे दो अगस्त 2003 में लाया गया था F R B M act को। ये इसका एम होता है कि central government response for ensuring inter generation equality and fiscal management. Central government की पूरी क्या कहते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है फिस्कल मैनेजमेंट और लॉन्ग टर्म मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए। ये एक्ट कहते हैं एक इन्वेस्टिगेट करता है setting of limits in the central government debts and deficits, जो सेंट्रल गवर्नमेंट की डेब्ट्स होती हैं और डेफिसिट होती हैं उस पर पूरा ध्यान ये रखता है। It limited the fiscal deficit to three percent of the GDP. ये जो इसका फिस्कल डेफिसिट होता है जीडीपी का वो तीन परसेंट होता है, लिमिट कर रखा है इसने। इसमें ये क्या कहते हैं the rules for implementing the act was notified in July 2004, कि जो इसके रूल्स है उसको एक्ट के उसको रूल अप्लाई करने के लिए इम्प्लीमेंट करने के लिए जून 2004 में बनाया गया था। द रूल्स फॉर अमेंड 2018 में इसके अमेंडमेंट हुआ और रिसेंटली 3.1% ऑफ फॉर मार्च 23 और एक सेटिंग कर दी गई टारगेट 3.1% द मार्च 2023 तक। जो एन के सिंह कमेटी थी, N K Singh committee recommended that the government should target a fiscal deficit of 3% of GDP up to March 31, 2020, cuts it to and to two point five percent by twenty twenty. की एन के सी कमेटी ने कहा था कि तीन परसेंट जी डी पी हर साल जाना चाहिए 2016 से, लेकिन फिर थर्टी वन मार्च में टू पॉइंट एट परसेंट हो गया कि थ्री पॉइंट थ्री परसेंट रहा thirty one March twenty twenty, उसके बाद टू पॉइंट एट परसेंट हो गया ट्वेंटी ट्वेंटी वन वाले में, और ऐसा कहा जाए टू पॉइंट फाइव परसेंट तक ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री तक रहेगा। चलिए अगली न्यूज़ देख लें हम लोग। अगली न्यूज़ आती अगली न्यूज़ आती है plot to wreck monetary stability. क्या कहते हैं पूरा केस जो है ये पूरा न्यूज़ गोल्ड स्मगलिंग के ऊपर है। गोल्ड स्मगलिंग केस जो है इसमें इंपॉर्टेंट आता है एन आई ए। चलिए हम लोग एन आई ए को देख लेते हैं। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, इसे बनाया गया था नेशनल इन्वेस्टिगेशन एक्ट दो हज़ार आठ के द्वारा इसे बनाया गया था। ये वर्क करता है sovereignty, security, integrity of India बनाए रखने के लिए, एटॉमिक एंड न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ के द्वारा कोई दिक्कतें ना हो, कि स्मगलिंग के खिलाफ वर्क करता है ये। इसका ऑब्जेक्टिव है कॉम्बैट टेरर, टेरर को ख़त्म करना इसका ऑब्जेक्टिव है। Central terror central counter terrorism agency के रूप में भी ये वर्क करता है। इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है और इसके कई ब्रांचेज हैं, हैदराबाद, गुवाहाटी, लखनऊ, मुंबई, इस जगहों पे इसके क्या कहते हैं कई हैं। क्या कहते हैं ये इसका अमेंडमेंट हुआ दो हज़ार उन्नीस में। इसके बाद इसमें ह्यूमन ट्रैफिकिंग भी जुड़ गया कि जो काउंटर ऑफेंसेस होते हैं काउंटरफिट करेंसी और बैंक नोट्स के ऊपर उसको भी जुड़ गया, जो प्रोहिबिटेड आर्म्स के मैन्युफैक्चर या सेल होते हैं उसको भी इसमें जोड़ दिया गया, cyber terrorism offences under the explosive centre इसको भी इसमें जोड़ दिया गया। इसमें एक स्पेशल कोर्ट भी होती है जो क्या कहते हैं डिसीजन लेती है इनका, एक स्पेशल कोर्ट होती है, उसका पूरा जो स्पेशल कोर्ट है उसके पूरे powers code of criminal procedure जो नाइनटीन सेवेंटी थ्री उसके ऊपर वो अपना डिसीजन देती है। ऐसा कहा जाता है कि अगर डिसीजन स्पेशल कोर्ट का नहीं आ पा रहा है तो सेंट्रल गवर्नमेंट डिसीजन लेती है और उसका वही उन्हीं वही डिसीजन फाइनल होता है। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं हम लोग। अगली न्यूज़ आती है C B I question Gehlot O S D in inspector case. इसमें इंपॉर्टेंट आता है सी बी आई, इसकी न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है सी बी आई। चलिए हम लोग सी बी आई को देख लेते हैं। C B I central bureau of investigation, ये एक प्रीमियर इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है इंडिया की, जो क्या कहते हैं इसमें फंक्शन करती है department of personnel, ministry of personnel, pension and public grievance government of India के अंदर ये वर्क करती है। ये प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के खिलाफ भी वर्क करती है, जो करप्शन होता है उसके खिलाफ भी ये वर्क करती है। ये पुलिस नोडल पुलिस एजेंसी है जो इंटरपोल मेंबर कंट्रीज़ के साथ भी मिलकर वर्क करती है। इसका कन्वेक्शन रेट काफ़ी अच्छा है, sixty five to seventy percent, और इसे one of the best investigation agency भी माना जाता है। इसके जो डायरेक्टर होते हैं वो इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस होते हैं Delhi police special police establishment के। और क्या कहते हैं 2014 तक सीबीआई डायरेक्टर एक डीएसपी एक्ट होता है उसके 1946 उसके द्वारा इसे अपॉइंट किया जाता था। लेकिन 2014 के बाद जो लोकपाल बिल पास हुआ उसके बाद एक कमेटी बनाई गई सीबीआई डायरेक्टर को अपॉइंट करने के लिए। और ये जो सीबीआई कमेटी है, इसका लोकपाल जो कमेटी बनी है लोकपाल एक्ट के बाद, उसके हेड हैं क्या कहते हैं प्राइम मिनिस्टर। वही से ले उसके और भी कई हेड मेंबर होते हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन भी होते हैं, leader of single opposition party, chief justice of India, supreme court जज, ये सब इसके कमेटी के मेंबर होते हैं। वही सब क्या कहते हैं एक लिस्ट दी जाती है, होम मिनिस्टर एक लिस्ट देता है डीओपीटी को, डीओपीटी को एक लिस्ट दिया जाता है और वो पूरा चेक करते हैं, एंटी करप्शन केसेस को देखते हैं कि कोई केस तो नहीं चल रहा उसके ऊपर। उसके बाद वो लिस्ट वापस दी जाती है, उसके बाद मेंबर सेलेक्ट किया जाता है डायरेक्टर कौन बनेगा। जो डायरेक्टर होता है सीबीआई को, उसको दो साल का टेन्योर होता है सीवीसी एक्ट 2003 के द्वारा। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं हम लोग। अगली न्यूज़ आती है IRDAI approves group variant of corona Kavach. जो कोरोना कवच है जो क्या कहते हैं लॉन्च हुआ था उसके बारे में इसमें बताया गया है। इरडाई के अप्रूव किया है उसने ग्रुप वेरिएंट को, तो इसमें इंपॉर्टेंट आता है इरडाई। चलिए इरडाई को हम लोग देख लेते हैं अलग से। Insurance regulatory and development authority of India IRDAI, क्या कहते हैं इसका एक एपेक्स स्टैचुरी बॉडी है जो देखती है regulates and develop insurance industry in India. इसे प्रोविजन मिलता है insurance regulatory development authority act 1999 के द्वारा इसे सारे प्रोविजंस हो रहते हैं। इसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में है। इसके फंक्शन है कि जो राइट्स होते हैं इंश्योरेंस पॉलिसी होल्डर्स को, उसको बनना है, बनाए रखना, उसको प्रोवाइड करना, provide registration certificate to life insurance company, registration certificate provide करना, रिन्यू करना, मॉडिफाई करना कि जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होते हैं उनको प्रमोट करना और रेगुलेट करना प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन को इंश्योरेंस के खिलाफ, री इंश्योरेंस बिजनेस के खिलाफ के लिए करना, और investment of funds by investment companies जो होते हैं पूरा डिसीजन इन्हीं के ऊपर होता है। Adjudication of dispute between insurers and intermediate, जो डिस्प्यूट होता है किसी भी इंश्योरेंस या इंटरमीडिएट या इंश्योरेंस इंटरमीडिएट्स के बीच में, उसके खिलाफ उसके लिए भी ये सब वर्क करते हैं। चलिए थैंक यू वेरी मच, आज के लिए इतना ही, आज हम इतना ही रखते हैं। और प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें, और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you very much, thank you.